नमस्कार अपनाई माचल देख रहे हैं आप आपके साथ मैं हो खुश्बू पांटे अपनाई माचल में तमाम खबरों की बात होगी लेकिन इसे पहले कि एक बड़ी जानकारी आपको दे दे सीम सुकू को एक दिवस्तिय दौरे पर हैं दौरा तो आपको बता दें कि सीम का दोरा ये काफी एहम है कई बड़ी ओचनाओं का उद्गाचन करेंगे मुख्य मंत्री सुक्विंदर सिंसुखू बाड़ प्रभावितों को आर्थिक राहत कि यहां पर भेट करेंगे स्कूली जात्रों को लैप्टोप भी वित्रित कियेंगे उनावे सीम का जोरदार स्वागत किया गया है ये बड़ी जानकारी आपको दे रहें सबसे बड़ी सौरोजा प्लांच का भी आप पर निरिक्षन किया है सीम के स्वागत में शेहर को बैनर जंडों से यहां पर सजाया गया है ये बड़ी जानकारी उना से आपको दे रहें सीम ने दूसरी बार यहां पर उना के दौरे पर है मुख्यमंत्री सुक्विंद्र सिंग सुकू यहां पर आज कई परियोशनाओं का यहां पर सोगात दिंगे उना वासियों को ये बड़ी जानकारी आपको दे रहें देखे जब तो सत्ता में पक्षवे थे जब तो डबल इंजिन की सरकार थी तो उनसे जो पीजी आई का सेटलाइट सेंटर था उसकी इनवार्मेंट क्लिरेंस भी नहीं हुई थी जो उन्ना में बढ़ रहा है वो भी मैंने व्यक्ति का तरूची लेकर इसकी अब विकास ठप पांच साल में तो पीजी आई का सेटलाइट सेंटर की घुशना की वी थी उन्ना में उसका कार्या शुरू नहीं करवा सके हमने वो कार्या शुरू करवाया और जो लोग इस परकार की बात कर रहे हैं उन्होंने काला चश्मा पहन रख रहे हैं उनकी अब यहां परकार की बाते करते रहेंगे लेकिन सचाही यह है कि कॉंग्रेस पार्टी ने एक महीने में जो इतनी बुरी हाल में आर्थिक बदाली की विवस्ता हमें मिली थी उसको हम दुरूस्त कर रहे हैं और जो काम रुके वे थे उनको हमने तेजी लाई तो हमारे साथ उनक से हमारे सहियों की पंकज कतना जोड़ चुके हैं पंकज आज मुख्यमंत्री उनक के दौरे पर थे और यहां पर कई बड़ी परियोचना के सोगात दिये हैं आप बताईए ज़रा मुख्यमंत्री का अज सारिक तोर पर यह पहला जोड़ा ही का आज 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 बड़ा मातबू में आज 230 परोड़ की सवगाते गया है जिला उनक को यहां पर दिली है तायव उधाओ पेजर योजना हो सिजाई योजना हो पीने के पानी की योजना हो उसके साथ साथ एक सोलर प्राइट जो बड़ा हमने यहां पर जगने जा रहा है जी पंकज यहां पर स्कूली चात्रों को लैप्टो भी वित्रित किया के आए लैप्टो भी वित्रित करते नजर आएंगे मुख्यमंत्री तिक और बड़ी जानकारी से आपको अप्रेट करवाएंगे धरमशाला से ये बड़ी जानकारी आ रही है धरमशाला में मेर डिप्टी मेर के जो सुनाव है वो होने वाले हैं तो धाई बजे शुरू होगी वोटिंग प्रक्रिया बिल्चपी कॉंग्रस के कारेकरता पहुचे हैं कारियाले की बाहर अगर सर्व समती नहीं बनी तो बैलेट पेपर पर करवाया जागा धरमशाला मत्दान ये बड़ी जानकारी आपको दे रहे तो धाई बजे शुरू होगी वोटिंग प्रक्रिया धरमशाला से ये बड़ी जानकारी आपको दे रहे कारेकरता कारियाले पहुच चुके हैं आपको बता दें कि यहाँ पर लगातार सर्व समती नहीं बनी अगर तो यहाँ पर दो बैलेट पेपर पर मत्दान करवाया जाएगा ये धरमशाला से आपको बड़ी जानकारी दे रहे हैं बड़ा बीट आपके सामने है तो वहीं धरमशाला को आज मिलेगा मेयर और डिप बचे शुरू होगी वोटिंग प्रक्रिया कार्यकरता पहुच चुके हैं कार्याले के बाहर अगर सर्व समती नहीं बनी तो आपको बता दें कि यहाँ पर दो बैलेट पेपर पर मत्दान करवाया जाएगा धरमशाला में मेयर डिप्टी मेयर के आज चुनाव होने वाले ह करिब ढ़ाई बचे यह चुनाव शुरू होगी धरमशाला को आज मेयर और डिप्टी मेयर मिल शकता है चुनाव बे दोनों पार्टियों की जो तैयारी है वो तेज हो गई है तो कारेकरता का रियाले के बाहर पहुँच चुके हैं धरमशाला से आपको यह बड़ी जानकारी दे रहे हैं अगर सर्वसमत्ती नहीं बनी तो वैलेट पेपर पर यह जो पुरी चुनावी प्रक्रिया है बदान करवाया जाएगा तो वही धरमशाला में आज मेयर डिप्टी मेयर के चुनाव हैं चुनाव को लेखर यहाँ पर जो तैयारी है दोनों पार्टियों की ओर से यहाँ पर तेज हो गई है तो धर्मशाला में मीटिंग का जो दौर है वो लगातार यहां पर जारी है करीब वो धाई बचे शुरू होगी वोटिंग प्रक्रिया यह धर्मशाला से आपको बड़ी जानकारी दे रहे अगर सर्वसमती नहीं बनी तो पूरी जो चुनावी प्रक्रिया है वो बैलेट पेपर पर मद्दान करवाया जाएगा धर्मशाला में आज बेर डिप्टी मेर के चुनाव होने हैं करीब ढ़ाई बचे यह चुनाव होगा धर्मशाला को आज एक बर मिलेगा मेर और डिप्टी मेर चुनाव में दोनों पार्टियों की जो तयारी है वो पूरी तरह से यहाँ पर तेज हो गई तो हमारे सहियों की धर्मशाला से सरवट्वाल जोडचुके हैं सरवाज़ो मद्दान प्रकिरिया शुरू होने वाला है करिब ढ़ाई बचों यह प्रकिरिया शुरू होने वाला है क्या कुछ जानकारी आप ले पारे वहां से ठीक है सरवाल तमाम जानकारी देने के लिए आप का बहुत शुक्रिया तो धर्मशाला से यह बड़ी जानकारी आपको दे रहें अगर सर्वसमती नहीं बनी तो वैलेट पेपर पर मद्दान करवाया जाएगा और वैलेट पेपर पर मद्दान करवाने के लिए जो यहाँ पर प्रकिरिया है वो भी यहाँ पर शुरू कर द गई है तो ऑर बढ़ी जानकारी आपको देंगे राज़धानी शिम्ना से यह बढ़ी जानकारी आ रिए रिटाइड आियर सक्षर सूथ बने है एडवाइजर यह बढ़ी जानकारी आपको दे रहें सुखुर सरकार ने लगाया है एडवाइचर प्रदेश सरकार में निभाएंगे फाइनियंस की भूमी का वेत्विबाग के प्रदान सचिवनी पूरी जानकारी यहाँ पर साजा की है अगामी छे महीनों के लिए ये नियुक्ति की गई है तो अगामी छे महीनों के लिए ये नियुक्ति की गई है आपको बता दे कि यहाँ पर रिट्राइड आईएस अक्षे सुद बने हैं एडवाईजर सुकूर सरकार ने एडवाइसर इनको लगाया है प्रदीश सरकार में ये फाइनेंस की एहम भूमिका निभाते नजर आएंगे वित्मभाग के प्रधान सचिवली ये पूरी जानकारी साधा की है अगावी छे महीनों के लिए इनकी निउत्ती की गई है ये बड़ी जानकारी शिम्रा से आपको दे रहें आट्यो विभागने सोलन ने कंडाखाट सब्डिविशन के लिए अठारा इरिक्षा परमीट को मंजूरी दी है जल्दी आम जनता को इरिक्षा की सुवधा मिलने वाली है आर्ट्यो सोलन गुपाल चंद्शर्मा ने जानकारी देते हुए बताया है कि आर्ट्यो विभागने कंडाखाट सब्डिविशन के लिए उठारा इरिक्षा परमीट निकाल लिए गए है उनका ये कहना है कि रिक्षा परमीट के लिए जो भी लोग एप्लाई करना चाहते हैं वो ये कंडाखाट के वस्तानी निवासी होने चाहिए और उनके पास ड्राइविंग लाइसेंस भी होना आनिवारे है और ये रिक्षा पहले 20 किलोमेटर के दायरे में ही चलाया जा सकेंगे हमने अभी कंडाखाट सब्डिविजिन के लिए 18 ये रिक्षा परमीट शू किया है तो इसमें अभी लोग पाटू ले रहे हैं और इसमें करडिशन ये हैं कि जो वहां का लोकल रेजिडेंट होगा कंडाखाट सब्डिविजिर का उसको ही ये परमीट मिलेगा बाकि जो सुलन पॉपर जो सुलन शैर में और कसौली तैसिल में उसमें जैसे धर्मपूर भी आता है वहीं कार्ड बनाने के लिए काफी लोग पहुँच रहे हैं सांती आभा कार्ड ऑनलाइन तरीके से याँ पर बनाया जा रहा है इस कार्ड के जरीए लभारती देश भर में कहीं पर भी अपना इलाज करवा सकते हैं जो आईश्मान भारत आईडी जो बन रही है इससे आपका आईश्मान भारत हेल्थ अकाउंट बन जाएगा जिसका हम आभा कह रहे हैं उससे आपका सारा जो हेल्थ रिकॉर्ड है जो स्वास्ते संबंदी जानकारी है वो ऑनलाइन उपलब्द हो जाएगी जहां भी आपका स्पिताल में दिखाने जाएगे परचियां उगेरा जो आपका रिपोर्ट जी उठाने की जुरूरत नहीं पड़ेगी ओनलाइन सारी जानकारी आपकी जो है ब्लड ग्रूप है ब्लड शुगर कितना है ब्लूपी कितना रहता है वो सब उसमें चड़ जाएगा हिमाशल प्रदेश के कैबिनेट बैठक में कई मुद्दो को स्विक्रती प्रदान की गई है इस तोरान पुलस विभाग में 30 प्रतिशत आरक्षन महिलाओं को प्रदान किया गया है और कॉंस्टेबल के 1226 पदों को भरने के लिए संशोधन को यहाँ पर मंजूरी दी गई है इसमें जो पॉलसी है हईडरो पावर को लेकशन में सेछम दन क्या गया है इसमें जो भधो शेरिंग का जो पैटन है वो जो है 20% 12 साल के लिए होगा और 30% 18 साल नेक्स्ट के लिए होगा और बाकी के लिए जो है 40% का जो है Shared का यह फएसरा लिया गया है और जो भी लीज होगा hydro projects में वो 40 साल के लिए ही होगा इसके साथ में जंजाती शेत्रों में जो खासकर border के साथ लगते हमारा किनौर और स्पिती का इलाका है वहाँ पर बिजली की जो है सप्लाई को लेकर जो है एक 466 क्रोड का जो है स्कीम जो है आज cabinet ने उसकी मंजूरी दिया है और इस स्कीम के पूरन होने पर यह जो border area है जिलाकिन और का कुछ एरिया और स्पिती का एरिया और आर्मी का जो वहाँ पर हमारी जो deployment है इनको बैतरीन जो है बिजली की supply की और बिजली की voltage की जो अच्छी सप्लाई वहाँ पर दी जाएगी police department में करीब जो है 1226 post जो है constables के बरे जाएंगे जिसमें महिलाओं को जो है 30% जो है उसमें महिला constables के लिए विशेश जो है reservation का प्रापदान की मंजूरी भी cabinet ने दी है हिमाचल प्रदेश में जो कांगडा के अंदर जो एक हमारा zoo बनना है और ये zoo जो है करीब 619 क्रोड रुपे इसमें जो है पुरन कर्चोंगा और इसमें बहुत सारे जो हमारे बन परानी है उसको इस zoo में रखा जाएगा और जो का बनाने का उदेश्चे यह है कि वहाँ पर जो हमारा तूरिजम का capital हम जिसको गुशित किया है दरमशाला का और इस इलाके में चले शेतर में तूरिजम को बढ़ावा देने के लिए ये zoo का जो है निर्मान की मंजूरी इसके बजट के प्रापदान के लिए capital ने दिया है तो सिद्य आपको ले चलते हुना जहाँ पर मुख्यमंत्री सुक्मिंदर संग सुखु उनावासियों को संबोधित कर रहे है जिस बेटी या बेटे ने अपने पिता और माता को फो दिया है अगर वो medical college में स्लेक्ट होता है उसकी medical college की peace भी और hostel की peace भी सरकार यही रही जब कोई बच्चा medical college ITI professional में चला जाता है IIT में चला जाता है IAM में चला जाता है चाया उसकी दो लाग रुपे अभी सोगी उन अनाथ बच्चों की सरकार देगी और जिस तरह हम अपने बच्चे को college आने के लिए जेब में कभी माता से कभी पीदा से वो पैसे देता है कभी मां उसको 500 प्या या 100 प्या देती है हम में फैसला किया ऐसे प्रतेग बच्चे को प्रतेग मां 4000 प्या की मैसिक पॉकिंग मिलेगी उसे सब्दी के लिए कपड़ों के लिए 10,000 प्या मिलेगा कर्मी के कपड़ों के लिए 5,000 प्या मिलेगा उसे जिस तरह हम भूमने मंद्रों में जाते हैं तुरिस तलों पर जाते हैं उसे भूमने की सुविदा भी सरकार अप्लंग करवाएगी और वो बाई एन अप्लंग करवाएगी अगर भार जाना होगा और थीरी स्टार होटल में रहने की सुद्धा में भी दिए जिस बेटे की या बेटी की शादी होगी होगी उसको दो लाग रप्या मिलेगे और अगर उसने अपना काम शुरू करना है एक बेटी आई उसने का मैंने अपना बीटी पागल खोड़ना है सरकार ने उसे दो लाग रप्या अनुदान के रों में दिया अगर उसके पास जगा नहीं है कई बाबाब आप ऐसे होते हैं इनके पास जगा नहीं है सरकार की तरफ से शहर में दो विश्वे और दौ में तीन विश्वे जगा उपलब करवाई जाएगी और उसे मकार बनाने के लिए तीन लाग रफ़ेगी उपलब धनराशी उपलब करवाई जाएगी यह सरकार का पहला पुन्यकारिया आतिक बद्धाली के दोर पर भी हमने कहा कि हमारी सरकार जो कहती है उसको करना है एक लाग शटिस हजार करवचारी अधिकारी जिनोंने हमाचर परदेश में विकास की गाहा लिए है उसके लिए हमें कैसे पैसला करना है यही अधिकारी है यही टिप्टी कमिशनल उस समय के लगे वे हैं, यही एस्पी उस समय के लगे वे हैं, पर हम काम करना जानते हैं, हमने भैंसला किया, कैबिनेट ने भैंसला किया, एक मीने बाद हमारी पूरी कैबिनेट मिली, पहले तो हम ही दूई थे, एक मीने थे तो मेहर रोकेशन भी होत कि यह मार्गे द्रिश्टी को रोना चीए क्योंकि मैं भी खुदे कर्वचारी का बेटा हूं हमने उन्हें गोल्ड कर्चन स्किर दी अभी 11 मीने हुए हैं और मैं यह कहना चाहता हूं मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि जो पिछली पांच साल सरकार थी उसने जन्ता को ठगा है अब इनके जो साथ साथ भी आ रहे हैं वो भी जन्ता को ठग रहे हैं हमने तो कर दिया हमारी दूसरी गण्टी दी पर तेख विधानसवा में चाह स्कूल हम इंग्लिश मीडियम के बनाएंगे मैंने वैसला किया और इस सरकार जो पिछली पांच साल थी किस जदा पर हम शिक्षा के स्थक को लेगे पांच मीड का बच्चा दूसरी कख्षा की पांठ्याग्रम को नहीं बढ़ सकता यह गौर्वनेट स्कूलों का अधाल कर दिया है पिछली सरकार में हमने वैसला किया कि शिक्षा में व्यापक स्तर्पत विवस्ता परिवर्तर होना चाहिए और हमने कहा पर तेख स्कूल में जो अगला अकैडमिक सेशन होगा उसमें सरी स्कूलों में इंग्लिश को अनुवारिया कर दिया जाएगा इंग्लिश पढ़ाने को अनुवारिया कर दिया जाएगा हमाचल प्रदेश विशुविद्याले में शुक्रवार को चातर संग्ठन स्फ आई ने फिर हला बोला है बिते 20 नमंबर को विशुविद्याले में शातरों के दो गोटों के बीच भिडंत की घटना के बाद S.F.I.E. के सदस्यों पर प्रशासन के अक्षिन के विरोत में पक्षपात का आरोप लगाया गया और जमकर यहां पर नारेबाजी की गई S.F.I.E. का रोप है कि विशुविद्याले प्रशासन एक तरफा विडियो को आधार बना कर कारेवाई की है लडाई के दोरान दूसरे गोटों की तरफ से पहले हमला हुआ लेकिन कारेवाई सर्फ प्रशात्र संग्ठोन S.F.I.E. के कारेकरताओं पर की गई S.F.I.E. ने चेतावनी दी है कि अखर उनकी मांगे नहीं मानी गई तो आने वाले सबय में आंदोलन को उग्र रूप दिया जाएगा क्योंकि बिश्विद्याले के अंदर उससे पहले S.F.I.E. एक अंदोलन कर रही है जो आप जानते हैं राष्ट्री शिक्षानीती हिमाचल प्रदेश के अंदर जब कॉंग्रेस के सरकार के द्वारा लागू की गई और उसके बाद यहाँ पर जो फरजी भरतियां विश्विद्याले के अंदर हुई थी उन भरतियों को लेकर लगातार हम मान कर रहे थे कि सरकार बदलने पर हम मुख्य मंतरी साहब शिक्षा मंतरी सभी से मिले कि उन भरतियों की जाच की जाने चाहिए RTI के माधियम से हमारे पास सारी information थी कि उसके अंदर लगबग 80% जो भरतियां है वो गैर कानूनी रूप से हुई है जिसमें फरजी दस्तावेज जोई शामिल किये गए है तो उसकी एक जांच होनी चाहिए लेकिन सरकार पूरा एक साल भी जाने के बाद भी उसको लेकर ना तो जांच करने को तैयार है ना ही राष्टी शिक्षानीती को लेकर वो जो है उसको बापस लेनी की जो बात राष्टी स्तर पर कॉंग्रेस कर रही है आपने देखा होगा राष्टी स्तर पर अलग-अलग राजियों के अंदर भी दिल्ली के अंदर भी कॉंग्रेस उसलाष्टी शिक्षानिती का विरोध कर रही है लेकिन हिमाचल पर देश के अंदर यही कॉंग्रेस उसलाष्टी शिक्षानिती को लागू कर रही है इसके अलावा चातर संग चुनाओ का मुद्दा था लेकिन पिछले जो 20 तारीकों यहा जिला चंबा के उंचाई वाले एक शेत्रों में बर्फवारी होने से तापमान में काफी गिरावड दर्ज की गई है। प्रकॉप काफी बढ़ गया है। बात करें तो लोगों ने गरम वस्तर पहनना शुरू कर दिये हैं और लोगों ने कंबल और रजाई का सहारा लेना भी शुरू कर दिया है। जिला में आगर आज मोसम की बात करें तो आज जिला में मोसम जो है वो पूरी तरह से साफ है प्रंटू जो पहाडों पर बर्फवारी हुई है। इससे बर्फीली हवाएं निचली क्षित्रों में भी आ रही है जिससे की ताब मान में भी काफी गिरावड दर्ज की गई है फिरहाल मौसम पूरी तरह से साफ है और पहाडों पर बर्फ की सफेज चादर साफ तोर पर देखने को मिल रही है देखते रहे हैं जनता टेबी के लिए चमबा से मुहम्मद आशिक की रिपोर्ट सीम का तीन गरांटिया पूरी करने के बयान पर बिल्चुपी के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर राज्य विंदल ने जुबानी खमला बोला है उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री का बयान बेहद हास्यस पद है जिसमें उन्होंने कहा है कि मौजुदा सरकार ने जो दस गरांटिया प्रदेश की जनता से की थी उनमें से तीन गरांटिया सरकार ने पूरी कर ली है साती राजुविंदर ने कहा है कि मुख्यमंत्री का कहना है कि सरकार ने ओपियस लागू करने रोजगार देनी और महिलाओं को एक पंद्रह सो देने का फाइदा पूरा किया है जो बिलकुल दर्थियों के विप्रित है मुख्यमंत्री शिरी सुख्विंदर सिंग सुखुजी का यह कथन कि हमने तीन गारंटियां पूरी की है यह पूरी तरह से हास्यास्पत है दोजार बाइस का चुनाव बहुत पूराना चुनाव नहीं है हिमाचल प्रदेश के हर व्यक्ति के हाथ में एंड्रॉइड मोबाइल है और उसके अंदर माने मुख्यमंत्री जी उपू मुख्यमंत्री जी कॉंग्रेस के बड़े-बड़े नेता सब की भाशन रिकॉर्डिड है और बड़े जोर जोर से इन्होंने कहा पहली कैबिनेट आएगी एक लाख बेरोजगारों को हम सरकारी नौकरी देंगे श्रीमती प्रियंका जी ने कहा 67,000 पद खाली है और 33,000 पद और स्रिजित करेंगे एक लाख नौकरियां देंगे और उनके शब्दों को मुकेज जी ने और वर्तमान मुख्यमंत्री जी ने सभी ने रिट्रीट किया आज हम आपके माध्यम से पूछना चाहते हैं कहां है वो एक लाख नौकरियां आप क्याते हैं हमने गारंटी पूरी कर दी कहां है नौकरी दस हजार भेरोजगार जो और छोटी मोटी नौकरी में सरकार में लगे हुए थे उनको आपने नौकरियों से निकाल दिया अपने हमाचल में मेरे साथ इतना है नमस्कार